नमस्ते Deenaxo Automotives के दोस्तों, आज हम बात करने वाले हैं नए MG HS SUV के बारे में जो अनवेल हुआ है गुडवुड फेस्टिवल ऑफ स्पीड में यूके में। MG HS ने अपने सेकंड जेन मॉडल को मेजर स्टाइलिंग ओवरहॉल दिया है नए Features और टेक के साथ। ये SUV अब और भी स्पोर्टी और Stylish लगती है। MG HS two powertrain options के साथ आता है, एक स्टैंडर्ड पेट्रोल इंजन जो 170 एचपी प्रोड्यूस करता है और एक पावरफुल PHEV जो कंबाइंड आउटपुट देता है 300 एचपी से ज्यादा। स्टैंडर्ड पेट्रोल इंजन को थोड़ा बूस्ट दिया गया है और PHEV में इलेक्ट्रिक मोटर का कंट्रीब्यूशन 123 एचपी से 209 एचपी तक बढ़ गया है। बैटरी को भी अपग्रेड किया गया है 24.7 kWh तक, जिसे क्लेम्ड ईवी रेंज हो गई है 120 किलोमीटर। Interior में ऑल ब्लैक थीम के साथ कंट्रास्टिंग रेड स्टिचिंग दी गई है। सभी वेरिएंट्स में rear parking camera, keyless entry और six way adjustable drivers seat standard मिलती है। HS में दो बारह डॉट तीन इंच स्क्रीन्स है, जिसमें स्मार्टफोन मिररिंग और इम्प्रूव्ड स्विच केयर दी गई है। बूट स्पेस भी बढ़कर 507 लीटर्स हो गया है, जो 44 लीटर्स ज्यादा है पहले के मुकाबले। Interior में मटेरियल क्वालिटी और स्पेस भी बढ़ाया गया है। MG मोटर India ने रिसेंटली JSW के साथ पार्टनरशिप की है और नए Car और SUV लॉन्चेस रेडी कर रहा है जो अगले महीनों में आएंगे। इस साल India में क्लाउड ईवी और ग्लॉस्टर फेसलिफ्ट एक्सपेक्टेड है। अभी तक कंफर्म नहीं हुआ है, लेकिन MG HS future में India में आ सकता है। अगर आया तो ये हेक्टर के ऊपर और ग्लॉस्टर के नीश पोजीशन होगा। तो दोस्तों, ये था हमारा शॉर्ट रिव्यू नए MG HS SUV का। अगर आपको ये video पसंद आई तो Deenaxo Automotives को subscribe करें और बेल आइकन दबाएं। जय हिंद। हमारी नेक्स्ट video तक के लिए सेफ ड्राइव करें और Deenaxo Automotives के साथ बने रहें।